पिछली रात एक बड़े भूस खलन की वज़ा से यातायात पूरी तरह से अवरुद्ध हो गया और मंगलवार को राजमार्ग पर कोई भी यातायात संभव नहीं हो सका सूचना के नुसार रामबन में पहाड फिसकने से राष्ट्य राजमार्ग पर भारी मात्रा में मलबा आ गया जिससे मार्ग पूरी तरह से बंधर हो गया स्थानी लोगों ने घटना के लिए राजमार को चोड़ा करही एजेंसी ग्यामन इंडिया को जिम्यदार ठहराया है और उस पर लापरवाही का आरोप लगाया है उन्होंने प्रशासन से अपील की है कि राजमार के काम पर लगे ठेकेदारों को सतरकता बरतने के निर्देश दिये जाए इस बीच SSP Traffic National Highway की देखरेक में मलबा हटाने का काम जारी है और कल तक कम से कम एक तरफा यातायात के बहाल होने की उमीद है इसके इस लाइंड स्राइड के चलते यह ट्राफिक प्लाइंग में बड़ी दिक्त आती है तो इसलिए आज का दिन पुरा ट्राफिक सस्पेंड किया गया है तब यह इस प्रशी को पूरी अच्छी तरह से क्लियर किया जाए